बल्वत स्टार्स जैसे सल्मान खान, अक्षे कुमार, आमिर खान, अज़े देव गन, रनवीर सिंग समेट कई आक्टर्स अपनी फिल्म के साथ फीस को लेकर भी चर्चा में रहते हैं। साउच सुपस्टार रजनी कांथ एक-एक फिल्म के लिए बाकी आक्टर्स से कई अधिक फीस वसुलते हैं। मीडिय रिपोर्ट्स की माने तो अननाथे के लिए रजनी कांथ ने सौ करोर रुपे चार्च किये थे। अब अपनी अगले फिल्म जेलर के लिए वो लगभग देर सो करोर रुपे लेंगे। कमल हसर इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में अपनी अलग पहचान बना चुके कमल हसर ने कई ब्लॉग बस्टर फिल्में दी हैं। आल ही में कमल ने लंबे समय के बाद फिल्म विक्रम के साथ फिल्मों में धमा की दार बापसी की है। इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर धमाल मचाया। मीड़े रिपोर्ट्स के मताबिक कमिल हसन ने अपनी अगली फिल्म के लिए देर सो करोर रुपे चार्ज किये हैं। साउथ इनिस्ट्री के जाने मने आक्टर विजे ने मास्टर समेट एक के बाद एक कई हिट फिल्म में दी हैं। बहुतर फिल्में देने के साथ साथ विजे अपनी फीस भी बढ़ाती रहे। रिपोर्ट्स के मताबिक विजय अपनी अपकमिंग फिल्म वरिसू के लिए 120 करोड रुपए लेने वाले हैं। वो अब तक 60 से उपर फिल्मे कर चुके हैं। बताय जा रहा है कि सरसटफे फिल्म के लिए वो 130 करोड रुपए चार्ज करेंगे। अलु अर्जुन साउट सूपस्टार अलु अर्जुन जो बीते कईदरों से अपनी फिल्म पुष्पा को लेकर सुर्ख्यों में हैं, काफी ज्यादा फिस चार्ज करते हैं। जल्दी वो पुष्पा के सीकुल में नज़र आएंगे। बताय जा रहा है कि इस फिल्म के लिए आक्ट 120 करोड फीस चार्ज करने वाले हैं। प्रभास बाहुपली चूटे सी सूपर हिट फिल्म देने के बार प्रभास ने अपनी फीस बढ़ा दी है। आक्टे एक फिल्म के लगभग 100 करोड रुपे चार्ज करते हैं। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आदी पुरुष के लिए आक्टे ने 120 करोड रुपे चार्ज किये हैं। रामचरण इस साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में शामिल SS राजा मॉली की ट्रिपल आर स्टार रामचरण भी महंगे आक्टेज में से एक माने जाते हैं। रामचरण अपनी नई फिल्म के लिए 100 करोड रुपे चार्ज करने वाले हैं। महेश बाबू साउथ सूपरस्टार महेश बाबू भी फिस लेने के मामले में किसी से कम नहीं है। साउथ में आक्टिस की फिल्मों खक अलग ही क्रेज देखने को मिलता है। मेरे रिपोर्ट्स की माने तो महेश बाबू एक फिल्म के लिए लगभग 80 करोड रुपे चार्ज करते हैं। जूनियर एंटी आर कमेंट कर जरूर बताएं।